Hello students, welcome back to this channel Dinesh sir. MHT CET के लिए जितने भी बच्चे वेट कर रहे थे 13 अप्रैल से 23 अप्रैल के बीच में जो एग्ज़ाम होने वाली थी इंजीनियरिंग और फार्मेसी के लिए महाराष्ट्र स्टेट की कॉमन एंट्रेंस टेस्ट अभी तक नहीं हुई है, आज सेकेंड में है। जैसे कि आप जानते हैं कि लॉकडाउन फर्स्ट, लॉकडाउन सेकंड होने के बाद कल ही फर्स्ट मई को जो लॉकडाउन तीन मई तक था उसे सत्रह मई तक बढ़ा दिया गया है पूरे भारत देश में, इसके साथ ही पूरे महाराष्ट्र में। तो महाराष्ट्र में जो ये होने वाली CET है उसके लिए बहुत से लोग अंदाज लगा रहे थे कि जो CET पोस्टपोन्ड हो गई है वो मई एंड में होगी, जून में होगी। इससे रिलेटेड मैंने आपको वीडियो दे के जानकारी दी थी कि जो हमारे एजुकेशन मिनिस्टर है उन्होंने कहा था कि मई एंड में जेई मेंस, नीट और CET सारी एग्ज़ाम्स ली जाएगी, लेकिन उसके बाद ही सेकेंड लॉकडाउन आ गया। तो ये पूरा कंफर्म हो गया था कि मई एंड में नहीं होगी, जून में होगी। लेकिन कल फर्स्ट मई को लॉकडाउन जो है सत्रह मई तक बढ़ा दिया गया। इसके साथ ही तीस अप्रैल को जो CET सेल है उन्होंने अपनी वेबसाइट पर ये नोटिस जो है जारी कर दिया है। ये नोटिस क्या है कि जो ये पेंडेमिक है कोविड नाइन्टीन यानी कोरोना का जो महामारी फैला है उसकी वजह से जो CET है वो आगे पोस्टपोन की जा रही है जब तक कि नए ऑर्डर्स ना दिए जाएं। इसके साथ ही इस नोटिस के जरिए बताया है CET सेल ने कि कुछ फेक जो नोटिफिकेशन घूम रहे हैं, जैसे कि आप जानते हैं कुछ दिन पहले ये जो नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आया होगा सोशल मीडिया में, जिसमें 12 अप्रैल की नोटिफिकेशन थी और जून में CET होगा ऐसा डेट आया था, वो फेक था, एडिटेड था। जब तक कि CET सेल के वेबसाइट पर नोटिफिकेशन और डेट ना आए तब तक आप भरोसा ना करें। ऐसा CET सेल ने अपनी इस नोटिफिकेशन, नए नोटिफिकेशन में किया है जो 30 अप्रैल को रिलीज हुआ है। अब लेटेस्ट अपडेट CET को लेके यही है कि जो CET सेल जो हमारे महाराष्ट्र का है उन्होंने कहा है कि जब तक अगले ऑर्डर नहीं आएंगे तब तक CET आगे पोस्टपोन रहेगी। अब इस पर मेरा ओपिनियन बताता हूँ कि CET अब कब हो सकती है। देखो, अगर ये लॉकडाउन नहीं बढ़ता तो जून में CET हो सकती थी, लॉकडाउन बढ़ चुका है। कुछ पॉइंट्स आपके सामने रखूँगा कि जो यूजीसी है, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, जो सारी यूनिवर्सिटीज़ को कंट्रोल करती है, ट्वेल्थ के बाद ये CET देने के बाद आपके जो एडमिशन्स होते हैं इंजीनियरिंग, फार्मेसी या तो जेई नीट के बाद मेडिकल्स में होते हैं, तो उसके बाद जो आपका एडमिशन डिग्री कॉलेज में होता है, आप फर्स्ट ईयर इंजीनियरिंग में जाते हो, फर्स्ट ईयर फार्मेसी या फर्स्ट ईयर मेडिकल या किसी भी डिग्री कॉलेज में जाते हो, तो उसके लिए जो गाइडलाइंस आई है यूजीसी की कि अगस्त से एडमिशन स्टार्ट होंगे। अब ये अगस्त से एडमिशन स्टार्ट होंगे, इसका मतलब कि अगस्त के पहले जो भी डिग्रीज़ है उसके एंट्रेंस हो जाने चाहिए, उसका रिजल्ट आ जाना चाहिए और उसके बेसिस पर अगस्त से एडमिशन लेना है। तो ये बड़े लेवल पर जो पूरे नेशनल लेवल पर हो रहा है, यूजीसी के गाइडलाइंस आई है सारी यूनिवर्सिटीज़ को और सारे स्टेट को। लेकिन ये तब पॉसिबल होगा जब जून में CET होती या तो जुलाई के स्टार्टिंग में CET हो और जुलाई के एंड तक रिजल्ट आ जाए, तो ही अगस्त में एडमिशन जो है पॉसिबल हो पाएगा next year first year degree colleges के लिए।
अभी इसमें ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस ऐसे लग रहे हैं कि CET को कैंसिल कर दिया जाएगा, लेकिन गवर्नमेंट के सामने एक और बहुत बड़ी चुनौती है कि अगर CET को कैंसिल कर दिया गया तो जो एडमिशन होंगे वो किस बेस पर होंगे। स्टूडेंट्स आपको बता दूं, सन 2000 यानी आज से 20 साल पहले CET नहीं थी। 2000 एंड 2001 के दौरान जो है CET इंट्रोड्यूस हुई थी और पिछले 20 सालों से ये MHT CET चल रही है, जिसमें फार्मेसी, मेडिकल्स और इंजीनियरिंग के एडमिशन होते थे। फिर कुछ सालों पहले मेडिकल्स के लिए नीट को कंपलसरी कर दिया गया। तो उसके पहले कैसे होता था, ट्वेल्थ के बेसिस पर ही बच्चों को आगे एडमिशन दिया जाता था। जो ट्वेल्थ में आप मार्क्स लाते थे उसके बेसिस पर आपको फॉर्म भरना होता था, उसके बेसिस पर मेरिट लिखती थी, कोई कॉमन एंट्रेंस टेस्ट नहीं था 20 साल पहले। लेकिन सन 2000 के बाद जो है CET इंट्रोड्यूस हुई, उसके बाद ट्वेल्थ बोर्ड्स के मार्क्स जो है सिर्फ 50% का क्राइटेरिया कर दिया गया, वो भी पीसीएम या पीसीबी में। ट्वेल्थ बोर्ड्स का जो वैल्यू है ख़त्म कर दिया गया, उसके मार्क्स का पूरा का पूरा जो ज़्यादा वैल्यू दिया गया वो CET के मार्क्स को दिया गया, या तो जो भी एंट्रेंस एग्जाम तब से ली जा रही है उसको दिया गया। तो अब क्या है कि अगर CET कैंसिल करते हैं, आपको बता दूं, आपने पूरे साल भर में जितना सी ट्वेल्थ बोर्ड्स के ऊपर ध्यान नहीं दिया था, उससे ज़्यादा आपने MHT CET की तैयारी की, जेईई मेंस की तैयारी की और नीट्स की तैयारी की। तो अगर ऐसे में ये डिसीजन आता है कि CET को कैंसिल करके आपके जो ट्वेल्थ के बोर्ड्स के मार्क्स आएंगे उसके बेसिस पर एडमिशन होगा, तो बहुत सारे पेरेंट्स और स्टूडेंट नाराज़ हो जाएंगे, क्योंकि उन्होंने ट्वेल्थ बोर्ड्स को एकदम अच्छा स्कोर करने के हिसाब से नहीं स्टडी किया था, उन्होंने सिर्फ एंट्रेंस एग्जाम के लिए ज़्यादा तैयारी की थी, बिकॉज इसके बेसिस पर ही आगे एडमिशन होते हैं। तो हमारे जो उच्च शिक्षण मंत्री हैं उदय सामंत जी, उनका भी जो एक बयान आया था उसमें उन्होंने ये कहा था कि जो CET है अगर उसको कैंसिल किया जाए तो जो जनता है उसमें नाराज़गी आ जाएगी। तो गवर्नमेंट के सामने भी एक बड़ी चुनौती है कि हम CET को कैंसिल नहीं कर सकते, लेकिन जो यूजीसी है उन्होंने कहा है कि अगस्त से एडमिशन चालू हो जाना चाहिए। इसका मतलब अगस्त के पहले CET या जेईई मेंस या नीट के रिजल्ट आ जाने चाहिए। तो वो रिजल्ट कब आएगा? जब अगस्त के पहले आप जुलाई के पहले एडमि एग्ज़ाम लोगे, यानी कि जो एग्ज़ाम है वो जून एंड या तो जुलाई के फर्स्ट वीक में होने के पूरे चांसेस हैं। ओके, उसके बेसिस पर ही रिजल्ट बनेगा जुलाई एंड तक और अगस्त से एडमिशन स्टार्ट करना है। बिकॉज यूजीसी ने जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन जो पूरे इंडिया के यूनिवर्सिटीज़ को कंट्रोल करती है सारे कॉलेज को, उसने गाइडलाइंस दिया है कि अगस्त से एडमिशन होना चाहिए। तो अगर अगस्त से एडमिशन होना चाहिए तो उसके पहले CET का रिजल्ट आ जाना चाहिए। अगर CET का रिजल्ट जुलाई एंड तक आ जाना चाहिए तो उसके पहले एग्ज़ाम होनी चाहिए, उसके बेसिस पर ही एडमिशन होंगे। ठीक है, तो ये है पूरी CET की जानकारी। इससे पूरा निकल के क्या आता है, आपके जून एंड या तो जुलाई के फर्स्ट वीक में CET के एग्ज़ाम होने के फुल चांसेस है। स्टूडेंट, ये पूरा पूरी तरह से मेरा ऑब्जर्वेशन और ओपिनियन है, ये मेरी तरफ से मैं प्रोडक्शन दे रहा हूँ। CETCEL की तरफ से अभी तक ऐसा कुछ नहीं आया है। CETCEL ने 30 अप्रैल को सिर्फ एक नोटिफिकेशन जारी करके इतना ही बताया है कि कोविड की वजह से जो CET की एग्ज़ाम है वो पोस्टपोन की जा रही है और जब तक आगे के निर्देश ना दिए जाएँ और किन्हीं किसी भी अफवाहों से बच के रहें। तो ये मेरा पूरा ओपिनियन खुद का है। इसमें मैंने आपको ये प्रेडिक्ट किया है कि जून के एंड जुलाई के फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो यूजीसी की गाइडलाइंस फॉलो नहीं हो पाएगी। ऐसी ही जानकारियाँ इस चैनल पर बहुत सारी अवेलेबल है। स्टूडेंट्स, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन बटन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में।